ओम नमोह भगवते वासु देवाय नमाह इस मंतर का ही जाप करते हुए आपको इस बार की निर्जला तुलसी इकादसी का वरत रखना है दोस्तो नमस्कार मैं जोती आपका बहुत-बहुत से स्वागत करती हूँ दोस्तो कल यानी की 31 मई दिन बुद्धवार को 2023 की सबसे बड़ी जो निर्जला तुलसी इकादसी है पढ़ रही है इस वरत में समय किस तरह से क्या करना है मैं आपको सारा कुछ बता रही हूँ आप लोग ध्यान से सुन लीजे गर्वती महिलायें भी कुछ नियम का जरूर पालन करें तो मैं आपको बता देती हूँ इसका जो समय है वैसे तो यह तीस मई दो पहार एक बच के नौ बज़े से जो है इसका समय शुरू हो जाता है लेकिन जो वरत किया जाएगा न वो 31 को ही किया जाए और एक जून यानि की द्वादसी को जो है वरत का समापन होगा जिसका समय जो है वो एक जून एक बच कर चालिस मिनट तक जो है इसका समय रहेगा दोस्तो द्वादसी के दिन जो पारण का समय रहेगा वो रहेगा सुबह पांच बच कर चौबिस मिनट से आठ बच कर दस मिनट तक तो यानि कि जो एक आदसी है वो शुरू होगी आपकी तीस मई से दोपहर एक बचके नौ मिनट पर और जो वरत है नरजला एकादसी जो वरत है वो 31 मई बुद्वार को किया जाएगा और जो इसका समापन है वो आपका एक जून को होगा तो जिसका समय मैंने बता दिया पांच चौबिस से आठ बचके दस मिनट तक और हां जो गरवती महिलाये हैं और अन महिलाया पर उसे जो भी सकवरत रखते हैं वो भूल कर भी इस दिन ना तो तुलसी पे जल्ट चड़ाएं मतलब की तुलसी में पानी बिलकुल भी नहीं चड़ाना है और हां तुलसी के पत्ते भी गलती से नहीं तोड़ने हैं आप जो है एक दिन पहले ही तुलसी के पत्ते तोड़ कर रख लीजे जिसे पूजा में आप लोग इस्तमान करेंगे अपने किसी भी सलाकार से जरूर सला ले लें क्योंकि ये व्रत बहुत ज़्यादा टफ व्रत माना जाता है तो दोस्तों बहुत ज़्यादा अपने स्वास्त का ध्यान देते हुए ही व्रत को करें बाकी आने लोग जो इस व्रत को रखते आए हैं वो नॉर्मल विधी विधान के अनुसर व्रत को करें तो दोस्तों उमीद करूंगी ये वीडियो आप लोगों को कुछ न कुछ जरूर जानकारी देने वाली लगी होगी आपसे अगले वीडियो में मिलूंगी तब तक आपको तुलसी एकादसी की बहुत-बहुत से बधाई हो प्रे करूंगी की तुलसी एकादसी के दिन भगवान विश्नु मातलक्षमी आपकी सारी इच्छा को पूरी करें मिलती हूँ अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार